हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए कक्षा 10वीं विषय सामाजिक विज्ञान का महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्न पत्र लेके आए हैं, जो आपको प्री बोर्ड के रूप में मिले हैं स्कूल में। जो प्रश्न पत्र हल करना है, कैसे हल करना है, उसके सभी प्रश्नों के उत्तर आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। चलिए देखते हैं क्या दिया हुआ है इसमें। आपका दिया हुआ है परीक्षा पूर्व अभ्यास 2023-24, जो परीक्षा के पूर्व आपको जो अभ्यास करना है किस सत्र के लिए, सत्र 2023-24 के लिए। और आपकी कक्षा क्या रहेगी, कक्षा 10वीं रहेगी, टेंथ, class 10th। सब्जेक्ट क्या रहेगा आपका, social science. Social science means सामाजिक विज्ञान। और जो आपका प्रश्न पत्र हल करने का समय है वह समय कितना दिया है, 3 घंटे। और पूर्णांक कितने रहेंगे आपके, 75 मार्क्स, 75 मार्क्स के। और आपको यहाँ निर्देश दिया, आप निर्देशों को बारीकी से पढ़ लीजिए। सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। प्रश्न क्रमांक 1 से 5 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, जिसमें सब सही विकल्प 6 अंक, रिक्त स्थान 6 अंक, सत्य असत्य 6 अंक और सही जोड़ी 6 अंक और एक वाक्य में उत्तर 6 अंक के प्रश्न होंगे। इसके बाद प्रश्न क्रमांक 6 से 23 तक के प्रश्नों के आंतरिक विकल्प दिए गए हैं। प्रश्न क्रमांक 6 से 17 तक अति लघु उत्तरीय प्रश्न हैं। प्रत्येक प्रश्न के लिए 2 अंक आवंटित है, शब्द सीमा 30 शब्द। उसके बाद प्रश्न क्रमांक 18 से प्रश्न क्रमांक 18 से 20 तक लघु उत्तरीय प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के लिए 3 अंक आवंटित है। शब्द सीमा कितनी रहेगी आपकी, 75 शब्द रहेंगे। इसके बाद नेक्स्ट नियम क्या है, निर्देश क्या है, प्रश्न क्रमांक 21 से 23 तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जो प्रत्येक प्रश्न 4 अंक के आवंटित है। शब्द सीमा 120 है। प्रश्न क्रमांक 23 भारत के मानचित्र पर आधारित प्रश्न है। प्रत्येक प्रश्न के लिए आधारित प्रश्न है। प्रश्न के लिए 4 अंक आवंटित है। प्रश्न क्रमांक 23 को भारत के मानचित्र में दर्शाकर उत्तर पुस्तिका में संलग्न कीजिए। इस प्रकार से ये आपको हमने निर्देश बता दिए और ये इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी है, ये निर्देश देख सकते हैं आप। इसके बाद चलिए देखते हैं हम प्रश्न क्रमांक 1। हमारा प्रश्न क्रमांक 1 क्या है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। प्रश्न क्रमांक 1 क्या है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला प्रश्न उसका, निम्नलिखित में से किस फसल को पीला सोना कहा जाता है। ये जो निम्नलिखित यानी 4 ऑप्शन में से आपको ये बताना है किस फसल को पीला सोना कहा जाता है। अ नंबर गेहूं, ब नंबर सरसों, स नंबर चना, द नंबर मक्का। तो बताइए यहाँ पे कि पीला सोना किसे कहा जाता है, तो आपका इसका सही आंसर आ जाएगा ब नंबर सरसों। सरसों को क्या कहा जाता है, पीला, पीला सोना कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर 2। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर 2 में क्या दिया हुआ है। देख लीजिए प्रश्न नंबर 2। प्रश्न नंबर 2 का क्या कह रहा है, पूर्वी तट पर स्थित पतन को अंतः स्थानीय तथा अधिकतम गहराई का पतन है। पूर्वी तट पर स्थित पतन जो अंतः स्थानीय तथा अधिकतम गहराई का पतन है। ये चार ऑप्शन में से आपको बताना है। अ नंबर चेन्नई, ब नंबर तूतीकोरिन, स नंबर पारादीप और द नंबर विशाखापट्टनम। ये चारों ऑप्शन में से आपको ये बताना है पूर्वी तट पर स्थित पतन जो अंतः स्थानीय तथा अधिकतम गहराई का पतन है। तो इसका सही आंसर आ जाएगा द नंबर विशाखापट्टनम। कौन सा आंसर सही है, ये द नंबर का ऑप्शन आपका सही होगा, विशाखापट्टनम। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखते हैं।
विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? प्रश्न क्या है आपका? विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी? अ नंबर दिद्रो, ब नंबर नेकर, स नंबर रूसो और द नंबर वाल्टेयर। अब ये चारों ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है कि विश्वकोश नामक ग्रंथ की रचना किसने की थी। तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका अ नंबर दिद्रो। किसने की थी? दिद्रो ने की थी। इसके बाद चौथा प्रश्न देखिए, चौथा प्रश्न क्या कह रहा है? द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान निम्नलिखित देशों में से किसे धुरी शक्ति माना गया? द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद निम्नलिखित, यानी चार ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको बताना है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित देशों में से किसे धुरी शक्ति माना गया है। अ number Nazi Germany Japan Italy, ब नंबर ब्रिटेन जर्मनी रूस, स नंबर फ्रांस जर्मनी और इटली, और द नंबर ब्रिटेन फ्रांस रूस और अमेरिका। तो इसका सही आंसर आ जाएगा अ नंबर नाज़ी जर्मनी जापान और इटली। तो इसका अ नंबर का ऑप्शन सही होगा। इसके बाद पांचवा प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न क्या है? शिक्षा किस सूची का विषय है? प्रश्न क्या है? पांचवा प्रश्न क्या कह रहा है आपको? शिक्षा किस सूची का विषय है? यहाँ चार ऑप्शन दिए, चारों ऑप्शन में से सूची कौन सी सूची का विषय है आपको बताना है। अ नंबर राज्य सूची, ब नंबर संघ सूची, स नंबर समवर्ती सूची और द नंबर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आ जाएगा स नंबर समवर्ती सूची। पांचवे का सही, सही आंसर कौन सा होगा? स नंबर समवर्ती सूची। यहाँ सूची लिखा है, इसको आप क्या पढ़ेंगे? सूची पढ़ेंगे। इसके बाद नेक्स्ट छठवां प्रश्न है, औसत आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो औसत आय होती है उसे और अन्य किस नाम से जाना जाता है? अ नंबर मानव विकास, ब नंबर सीमांत लागत, स नंबर सीमांत आय और द नंबर प्रति व्यक्ति आय। तो इसका बताइए सही आंसर क्या होगा? सोचो। इसका सही आंसर आ जाएगा द नंबर प्रति व्यक्ति आय। तो इसका सही आंसर कौन सा हो गया? द नंबर प्रति व्यक्ति आय। इस प्रकार से बच्चों ये आपके सही विकल्प यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। इसके बाद ये इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी है। जैसे इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए आप क्या कर सकते हैं कि पहले का आंसर क्या हो जाएगा? पहले का आंसर ब नंबर, पहले का आंसर बी नंबर हो जाएगा। दूसरे का आंसर क्या हो जाएगा? डी नंबर। तीसरे का आंसर क्या होगा? अ नंबर। चौथे का आंसर इसका भी अ नंबर होगा। और पांचवें का आंसर क्या होगा? स नंबर। पांचवें का आंसर स नंबर। उसके बाद छठवें का आंसर क्या हो जाएगा? इसके छठवें का आंसर आ जाएगा द नंबर. छठवें का आंसर क्या आ जाएगा? The number. इस प्रकार से बच्चों ये इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी है। इसके बाद आपको यहाँ पे रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। नेक्स्ट सेकंड प्रश्न आ रहा है आपका, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे आपका पहला प्रश्न क्या है? वे संसाधन जो निर्जीव वस्तु से बने हैं खालिस्तान संसाधन कहलाते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पे पूछा है प्रश्न, क्या पूछा है आपको? वे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बने हैं खालिस्तान संसाधन कहलाते हैं। तो कौन संसाधन कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं आपके अजैव संसाधन। यहाँ क्या लिख देंगे आप? अजैव, अजैव संसाधन कहलाते हैं। इसके बाद सेकंड प्रश्न, छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियां के पेड़ खालिस्तान की पूजा करते हैं। क्या कह रहा है प्रश्न? छोटा नागपुर के क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियां के पेड़ के पेड़ खालिस्तान जनजाति के लोग खालिस्तान की पूजा करते हैं। यहाँ पेड़ दिया है, इसको आप क्या करेंगे? छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजाति के लोग खालिस्तान पेड़ की पूजा करते हैं। तो यहाँ पे आप के यहाँ पे लोग कर देंगे तो कौन से पेड़ की पूजा पूजा करते हैं? तो महुआ, महुआ का पेड़ जो होता है उसकी पूजा करते हैं। कहाँ के? छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजाति के लोग कौन से पेड़ की? महुआ महुआ पेड़ की, सॉरी इसको फिर से लिख दे रहे हैं हम। पहले का आंसर आ गया था आपका अजय, दूसरे का आंसर आ जाएगा महुआ। इसके बाद तीसरा प्रश्न है आपका, तीसरा प्रश्न क्या है? भारत के रसायन उद्योग का एशिया महाद्वीप में खालिस्तान स्थान है। प्रश्न क्या है आपका? भारत के रसायन उद्योग का एशिया महाद्वीप में खालिस्तान स्थान है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका तीसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान। नेक्स्ट प्रश्न है, बेल्जियम खालिस्तान महाद्वीप का एक छोटा सा देश है। क्या कह रहा है यहाँ आपका, आपको क्या पूछा है? बेल्जियम, यहाँ इसको मिटा दे रहे हैं थोड़ा सा, यहाँ पे आपको पूछ रहा है बेल्जियम खालिस्तान महाद्वीप का एक छोटा सा देश है, तो ये कौन से महाद्वीप का है? यूरोप महाद्वीप। तो यहाँ आंसर में क्या आ जाएगा आपका? यूरोप। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, मानव विकास की रिपोर्ट खालिस्तान संस्था जारी करती है। मानव विकास की रिपोर्ट खालिस्तान संस्था जारी करती है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? यूएनडीपी। इसका आंसर में लिख देंगे आप यूएनडीपी संस्था जारी करती है। नेक्स्ट प्रश्न है, मनरेगा में खालिस्तान दिन के रोजगार की गारंटी दी गई है, तो कितने दिन की दी गई है? सौ दिन की। तो यहाँ आंसर में आ जाएगा आपका सौ दिन। इस प्रकार बच्चों आपके यहाँ पे रिक्त स्थान की पूर्ति कंप्लीट होता है और ये इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी वह भी इसे कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद थर्ड प्रश्न है, प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है? सत्य असत्य। आपको क्या बताने के लिए कह रहा है? सत्य असत्य। तो ये क्या कह रहा है इसमें? निच्छालन से बनी, निच्छालन से बनी मैदा लेटराइट मैदा कहलाती है। सत्य या असत्य? तो ये बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आपको क्या आ जाएगा? सत्य आ जाएगा। पहला क्या हो जाएगा? सत्य। उसके बाद दूसरा प्रश्न क्या कह रहा है? भारत चीन के बाद चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। प्रश्न क्या है? भारत चीन के बाद चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, तो बिल्कुल सत्य आ जाएगा यहाँ पे भी। दूसरा प्रश्न भी क्या है? सत्य है। इसके बाद तीसरा प्रश्न, उन्नीस सौ तिरपन में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया, सत्य या असत्य? तो इसका प्रश्न उत्तर भी सत्य आ जाएगा। यहाँ पे क्या लिख देंगे आप? सत्य। नेक्स्ट प्रश्न है, चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश है, सत्य या असत्य? बिल्कुल सही, सत्य। तो चौथे का आंसर भी क्या आएगा आपका? सत्य आएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है आपका, खुली बेरोजगारी को छिपी बेरोजगारी भी कहते हैं, सत्य असत्य? बिल्कुल यह कथन असत्य होगा। पांचों नंबर का प्रश्न कैसा होगा? असत्य। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका, भारत में करेंसी नोट, भारत में करेंसी नोट भारतीय स्टेट बैंक जारी करता है, सत्य असत्य? तो असत्य, रिजर्व बैंक करता है। इसका आंसर क्या आ जाएगा? असत्य आ जाएगा। इसके इस प्रकार से बच्चों आपका जो प्रश्न क्रमांक तीन था सत्य असत्य बताई, तो आपको यहाँ पे हमने सत्य असत्य बता दिए। इसके बाद नेक्स्ट है, ये इंग्लिश मीडियम के बच्चों के लिए भी है, ट्रू फॉल्स कर लेंगे। पहले से फर्स्ट से फोर्थ तक क्या है, ट्रू है, और फाइव और सिक्स क्या आ जाएंगे, फॉल्स आ जाएंगे। नेक्स्ट इसके बाद आपको सही जोड़ी का मिलान कीजिए। प्रश्न नंबर चार क्या कह रहा है, सही जोड़ी का मिलान कीजिए। <coughs> देखिए पहला, रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, तो आपको यहाँ पे बताना है कि रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, तो इसका सही आंसर आ जाएगा किसका, पहले का आंसर आ जाएगा केरल।
पहले का आंसर क्या आ जाएगा? केरल, ड नंबर का। रबड़ का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या हो गया? केरल। फिर दूसरा क्या है? उगते सूर्य की किरणें, उगते सूर्य की किरणें, तो इसका सही आंसर आ जाएगा आपका क नंबर आज़ादी। इसका कौन सा आ जाएगा? सेकंड नंबर का आंसर क नंबर आएगा, आज़ादी मिलना। नेक्स्ट तीसरा है अवन, ये अवनी लिखा है, अवनी नहीं है ये, रविंद्रनाथ टैगोर। क्या है? रविंद्रनाथ टैगोर का संबंध किससे था? तो इसका संबंध आ जाएगा घ नंबर भारत माता। किससे है? भारत माता से है। इसके बाद सरकार का बेहतर रूप, तो सरकार का बेहतर रूप कौन सा आएगा आपका? लोकतांत्रिक, ख नंबर आ जाएगा। नेक्स्ट, आय और उपभोग का अंतर, आय और उपभोग का अंतर, तो इसका सही आंसर आ जाएगा च नंबर बचत। इसका सही आंसर क्या आ जाएगा? च नंबर बचत। सरकार द्वारा प्रतिबंधों को हटाना, ये क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर आ जाएगा ग नंबर उदारीकरण। इस प्रकार बच्चों आपको यहाँ पे हमने सही जोड़ी का मिलान कर दिया है और ये इंग्लिश मीडियम के बच्चों भी, बच्चे भी इस सही जोड़ी का मिलान कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच में क्या दिया, चलिए देखते हैं। एक वाक्य में उत्तर लिखिए। प्रश्न नंबर पाँच क्या कह रहा है? एक वाक्य में उत्तर लिखिए। उसका पहला प्रश्न देखेंगे, टिहरी में किसानों द्वारा कौन सा आंदोलन चलाया गया था? तो आप इसका उत्तर बता देंगे, टिहरी में किसानों द्वारा कौन सा आंदोलन चलाया गया था? तो उसका आ जाएगा बीच बचाओ आंदोलन। कब चलाया गया था? 1980 में। यहाँ लिख देंगे आप बीच बचाओ आंदोलन। कौन सा आंदोलन चलाया गया था? बीच बचाओ आंदोलन। कब चलाया गया था? 1980 में। इसके बाद अगला प्रश्न है, हौज खास का निर्माण किसने कराया? हौज मीन्स होता है तालाब, तो इसका निर्माण किसने कराया था? तो आप बता देंगे इल्तुतमिश, जैसे कुतुब मीनार भी बनवाया था, तो इल इल्तुतमिश किसने कराया था? इल्तुतमिश। या इसका सही आंसर में आप अलाउद्दीन खिलजी भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? अलाउद्दीन, अलाउद्दीन खिलजी। इनने किसका निर्माण करवाया था? हौज का निर्माण करवाया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा नगर इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी है? प्रश्न क्या है? भारत का कौन सा नगर इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी है? तो आपका आंसर में आ जाएगा, क्या आंसर आ जाएगा इसमें? बेंगलोर। बेंगलोर जो है इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की राजधानी है, तो आंसर में लिख देंगे यहाँ पे बेंग बेंगलोर। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, भूमध्य सागर के पूर्व में स्थित देशों को क्या कहते हैं? देखिए जो भूमध्य सागर के पूर्व में स्थित देश होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो उन देशों को कहते हैं मिस्र। कौन से देश होते हैं ये? मिस्र, तुर्की, मिस्र तुर्की हो गया और फिलिस्तीन, फिलिस्तीन। ये कौन से देश कहलाते हैं? जो प्रश्न पूछा था भूमध्य सागर के पूर्व में स्थित देशों के को क्या कहा कहते हैं, तो आप उत्तर बता देंगे मिस्र, तुर्की और फिलिस्तीन। फिर नेक्स्ट प्रश्न है, नई आर्थिक नीति कब लागू की गई? आपको जो नई आर्थिक नीति कब लागू की गई, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 24 जुलाई। कब की गई? 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में। नई आर्थिक नीति कब लागू की गई? तो 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे। इस प्रकार से आपका पांचवा प्रश्न का उत्तर कंप्लीट हुआ। इसका नेक्स्ट प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों द्वारा किए गए निवेश को क्या कहते हैं? बहुराष्ट्रीय यानी बहुत से राष्ट्र द्वारा जो जो कंपनियां होती हैं, बहुत से राष्ट्रों की जो कंपनियां होती हैं उनके द्वारा जो निवेश किया जाता है को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं विदेशी निवेश। क्या कहते हैं? विदेशी निवेश, विदेशी निवेश कहते हैं। इस प्रकार से बच्चों ये आपका जो एक वाक्य में उत्तर दीजिए, इसके छह प्रश्न थे, छह प्रश्नों का उत्तर आपको बता दिए। इंग्लिश मीडियम के बच्चे भी इसे कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः क्या कह रहा है? एजेंडा इक्कीस क्या है, इसके मुख्य उद्देश्य लिखिए और उसके अर्थ में क्या पूछा है? संसाधनों के अति दोहन से उत्पन्न हुई कोई दो समस्याएं लिखिए। फिर प्रश्न नंबर सात क्या है आपका? पारिस्थितिक तंत्र किसे कहते हैं? वन जीव संरक्षण अधिनियम में संकटग्रस्त जातियों को बचाने हेतु कोई दो उपाय, दो कानूनों को लिखिए। तो इन प्रश्नों के उत्तर आपको हम आने वाले वीडियो में बता देंगे। उसी के प्रश्न नंबर आठ क्या है? स्वर्णिम चतुर्भुज महाराजमार्ग की दो विशेषता बताइए, उसके अर्थ में क्या दिया है? देश की पहली रेलगाड़ी कब और कहाँ तक चलाई गई? इसके बाद अगला प्रश्न है, कच्चे माल के आधार पर उद्योग के प्रकारों को लिखिए। सूचना प्रौद्योगिकी किसे कहते हैं? फिर प्रश्न नंबर दस है, चंपारण सत्याग्रह कब और क्यों चलाया गया? उसी का अथवा प्रश्न है, अल्लूरी सीताराम राजू कौन थे? फिर प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, प्रश्न नंबर ग्यारह क्या है? यूरोप में सब लोगों ने जीवन पर आलू का क्या प्रभाव पड़ा? उत्तर उसके अर्थ में दिया है, कौन सी फसल भारत में उगाई जाती है और अंग्रेजों द्वारा चीन को क्यों निर्यात की जाती है? इन सभी प्रश्नों के उत्तर आपको हम आने वाले वीडियो में पीडीएफ सहित दे देंगे। अभी आप ओनली जो प्रश्न नंबर एक से लेकर पाँच तक के जो थे आपके सही विकल्प, सत्य सत्य, खालिस्तान, सही जोड़ी और एक वाक्य में उत्तर लिखिए, तो वह आपको बताए हैं। ये प्रश्नों को आप नोट कर लीजिए, आने वाले वीडियो में आपको इन सब प्रश्नों के उत्तर हम आपको बता देंगे। और ये कितने प्रश्न रहेंगे आपके पेपर में? टोटल तेईस प्रश्न रहेंगे। और तेईसवां प्रश्न आपका क्या रहेगा? मानचित्र का। मानचित्र कैसे भरना है ये आपको हम मानचित्रों में बता देंगे। यदि बच्चों आपको हमने जो विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा दसवीं का जो अभ्यास, पूर्व अभ्यास प्रश्न सेट अ यानी सेट ए के प्रश्न उत्तर बताए, यदि आपको ये हमारे द्वारा जो प्रश्नों के उत्तर बताए गए हों ये अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं इन इस वीडियो को अन्य ग्रुपों में जरूर शेयर कीजिए।